नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में जिसका नाम है विक स्टॉक स्कूल। तो आज मैं एक ऐसे penny stock के बारे में बात करूंगा जो यहाँ पे आप देखिए तकरीबन तीन साढ़े तीन रुपये के आसपास यहाँ पे ट्रेड कर रहा था, लेकिन उसके बाद इसने एक महीने में यहाँ पे यहाँ पे आप देखिए अपर सर्किट इसमें लगते रहे, तकरीबन छः रुपये का इसने लेवल आराम से टच कर लिया। सो यहाँ से आप देखिए तकरीबन पचास परसेंट के आसपास यहाँ पे इसने रिटर्न दिया पिछले एक महीने में। सो इस share को आपको खरीदना चाहिए कि नहीं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए, सो इस वीडियो में इसके बारे में पूरी डिटेल में बात करेंगे, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो जो लोग मेरे चैनल पर नए आए वो कृपया यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन ज़रूर दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। और जो लोग इंट्राडे में अच्छे खासे पैसे कमाना चाहते हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में मेरे telegram channel का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पे जाके मेरे telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे मैं डेली इंट्राडे कॉल्स प्रोवाइड करता रहता हूँ। सो यहाँ पे आप देखिए श्री रेणुका शुगर्स लिमिटेड जो है कंपनी यहाँ पे, उसके बारे में पहले हम इसके फंडामेंटल्स देखते हैं। यहाँ पे आप देखिए इसके पीयर सेक्टर में शुगर का इसका सेक्टर है। यहाँ पे भी देखिए ये बिल्कुल चाहे इसका रेट जो है वो पाँच रुपये तीस पैसे के आसपास हो, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल भी यहाँ पे यहाँ पे निचली कंपनियों में नहीं इसको हम मानेंगे। देखिए आप चौथे नंबर पे आ रही है अपने सेक्टर के अंदर, और यहाँ पे इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो तकरीबन एक हज़ार करोड़ का है। यहाँ पे आप देखिए जो इसके नीचे है धामपुर शुगर्स, यहाँ पे आप देखिए इसका जो रेट है वो नाइन्टी एट रुपीज़ है, लेकिन उससे इसका कई ज़्यादा यहाँ पे मार्केट कैपिटलाइजेशन है। सो यहाँ से हम बिल्कुल ये नहीं कहेंगे कि ये बिल्कुल लोअर दर्जे की यहाँ पे कंपनी है, यहाँ पे अच्छा इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। सो यहाँ पे इसके एक और यहाँ पे चीज़ आप देख सकते हैं, इसका जो प्रॉफिट एंड लॉस में आप देखिए तकरीबन यहाँ पे इसकी जो सेल्स है वो यहाँ पे सेल्स भी यहाँ से बढ़ रही है। तो 2007 में 950 से यहाँ पे इसकी सेल बढ़ती गई, और यहाँ पे इसकी 2012 में यहाँ पे इसका हाई जो 12000 का यहाँ पे इसकी सेल हो गई, और उसके बाद यहाँ से थोड़ा सा यहाँ पे फिर से हमको कमी देखने को मिली, लेकिन ठीक ठाक यहाँ पे इसकी सेल चल रही है। और यहाँ पे इसका प्रॉफिट भी आप देख सकते हैं पिछले पाँच छः सालों में यहाँ पे इसका जो बहुत ही यहाँ पे नेट प्रॉफिट है बहुत ही नेगेटिव में गया, एक हज़ार चार सौ, एक हज़ार आठ सौ, एक हज़ार आठ सौ यहाँ। लेकिन इस साल आप देखिए तकरीबन पिछले चार क्वार्टर का जो ओवरऑल बनता है वो तकरीबन अठारह सौ करोड़ प्रॉफिट में बनता है, जो कि अच्छी खबर है। तो यहाँ पे अच्छा एक हमको देखने को मिल रहा है साइन इसका। साथ में आप इसकी यहाँ पे एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप इसकी बोरोइंग ही देखिए, जो इन्होंने मार्केट से पैसा उठाया है यहाँ पे 2007 में इनके पास तकरीबन यहाँ पे छः सौ सैंतालीस करोड़ इनका डेट था। उसके बाद यहाँ से ये जो डेट था वो बढ़ता ही गया। यहाँ पे देखिए मार्च 2012 को इनका जो डेट था वो तकरीबन 10,000 करोड़ का हो गया, लेकिन उसके बाद यहाँ से आप देखिए फिर इन्होंने थोड़ा सा यहाँ पे कम किया, 8,000 रह गया, फिर 9,000। लेकिन आप पिछले तीन सालों में देखिए तकरीबन मार्च 2017 में 9,800 करोड़ का यहाँ पे डेट था। उसके बाद यहाँ से आप देखिए 7,800 का करोड़ का, तो 2,000 डेट यहाँ पे कम हुआ। और उसके बाद आप यहाँ पे अब देखिए 7,800 करोड़ से तकरीबन 2,900 करोड़ का डेट, यानी कि तकरीबन साढ़े चार सौ पाँच सौ करोड़ यहाँ पे इन्होंने, सॉरी साढ़े चार हज़ार, साढ़े चार हज़ार करोड़ यहाँ पे इन्होंने डेट अपना कंप्लीट किया, कम किया। उसके बाद देखिए इसका जो डेट था वो तकरीबन देखिए सात हज़ार के आसपास था, फिर यहाँ पे ये तीन हज़ार के आसपास इसका डेट रह गया, जो कि बहुत इसमें अच्छी खबर है एक कि यहाँ पे इसका डेट जो है वो ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवेंटी परसेंट यहाँ पे कम हो गया दो हज़ार अठारह के मुताबिक। तो यहाँ पे आप देखिए उसके बाद 2019 में भी यहाँ पे सितंबर में भी इन्होंने तकरीबन 700 करोड़ का यहाँ पे डेट जो इनका कम हुआ है, जो कि अच्छी बात है। यहाँ पे आप देख सकते हैं दस हज़ार डेट से लेके यहाँ पे कंपनी जो है अभी दो हज़ार डेट के ऊपर यहाँ पे इन्होंने तकरीबन एट्टी परसेंट जो डेट था इनका यहाँ पे कंप्लीट हो गया। और यहाँ पे कंपनी इस साल आप देखिए यहाँ पे इस साल भी इसमें थोड़ा प्रॉफिट हमको देखने को मिला है, जो कि एक अच्छी बात है। और आप खुद ही देखिए पाँच रुपये का जिसका शेयर है और कंपनी जो है किसी भी यहाँ पे क्वार्टर में यहाँ पे सॉरी ईयरली में अठारह सौ करोड़ का प्रॉफिट करे, ये बहुत बड़ी बात है। सो यहाँ से हम कह सकते हैं ये शेयर जो है तकरीबन अपनी वैल्यू के थोड़ा सा यहाँ पे नीचे ही चल रहा है। सो यहाँ पे अगर आपको यहाँ पे ख़रीदना चाहिए या नहीं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जो इस शेयर के बारे में अच्छी अच्छी न्यूज़ है वो मैंने आपको बता दी, लेकिन आप यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पे इसकी जो होल्डिंग वगैरह है वो भी यहाँ पे इसमें जो शेयर होल्डर है उनकी कम है, बहुत ज़्यादा कम है। तो आप इसके बारे में पूरी डिटेल में खुद एनालाइज कर सकते हैं। सो यहाँ से मैं किसी को भी बाइंग और सेलिंग की यहाँ पे सलाह नहीं दूंगा, जो भी निर्णय होगा वो सिर्फ आपका ही होगा। लेकिन यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ पे जो शेयर था वो तकरीबन इसका आप लो देख सकते हैं तीन रुपये अट्ठाईस पच्चीस पैसे के आसपास इसने लो लगाया था। उसके बाद यहाँ से आप देखिए तकरीबन यहाँ से इस उसके बाद यहाँ से इसने ऊपर जाना शुरू कर दिया और यहाँ पे इसका जो हाई था वो तकरीबन छः रुपये पाँच पैसे के आसपास था। सो तीन रुपये पच्चीस पैसे से लेकर छः रुपये पाँच पैसे तकरीबन दो रुपये अस्सी नब्बे पैसे यहाँ पे इसने प्रॉफिट हमको देखने को मिला है, दो तीन रुपये। तो यहाँ पे ये बढ़िया यहाँ पे अच्छी खबर है, यहाँ पे एक ऊपर आया उसके बाद यहाँ पे अब ये ट्वेंटी डे मूविंग एवरेज के ऊपर यहाँ पे ट्रेड कर रहा है। सो आपको यहाँ पे यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं। सो यहाँ पे मैं ऐसा कहूँगा कि जैसे आप देख सकते हैं इस कंपनी में जो डाटा है वो बिल्कुल यहाँ पे कम करता ही जा रहा है। सो इसका मतलब ये है कि कंपनी जो है वो ग्रोथ दिखाना कि यहाँ, यहाँ चाहती है और यहाँ पे चाहती है कि जो DEBT FREE कंपनी हो और उसका जो प्रॉफिट है वो भी अच्छा इसको मिलता रहे। यहाँ पे इसको कई कंपनियाँ बिल्कुल यहाँ पे डेटा लेती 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 रहती हैं, लेकिन यहाँ पे डेट जो है वो कम नहीं करती। सो उसके बाद उनकी सेल्स तो बढ़ती है लेकिन जो ओवरऑल वो नेगेटिव प्रॉफिट में रहती है। लेकिन यहाँ पे आप देखिए जो कंपनी है पिछले तीन चार साल में अपना ज़्यादातर एट्टी परसेंट यहाँ पे डेट जो था उन्होंने यहाँ पे दे दिया, उसके बाद अभी डेट जो है वो कम रह गया है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं अगर मान लीजिए अगले दो तीन साल में अगर आप इस इसको लेंगे तो इसका अगर यहाँ पे इसने डाटा अपना पूरा कंप्लीट भी कर दिया तब भी आप ये शेयर जो है फिर आपको स्पाइक करता हुआ देखने को मिल सकता है। तो यहाँ से मैं ये नहीं कहूँगा कि आप यहाँ से अंधाधुंध यहाँ पे बाइंग कीजिए, यहाँ पे मैं यही कहूँगा मान लीजिए आपके पास अगर एक लाख रुपया है तो यहाँ पे आप तक कम से कम यहाँ पे पचास पाँच सौ रुपये या हज़ार या दो हज़ार का यहाँ पे इसको खरीद सकते हैं। मान लीजिए अगर अगले एक दो साल में या तीन चार साल में अगर यहाँ पे इसने आपको यहाँ पे हम इसका यहाँ पे मंथली का एक चार्ट दिखा देता हूँ आपका, जो इसका हाई रहा था वो तकरीबन आप देखिए दो इसका जो हाई था वो तकरीबन 125 के आसपास था 2010 के आसपास। सो यहाँ पे अगर मान लीजिए ये कंपनी जो है वो तकरीबन पचास साठ रुपए के आसपास भी आ जाती है अगली चार पाँच सालों में, तभी आपको बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट देखने को मिल सकता है बहुत ही लेस अमाउंट में। सो यहाँ पे आप अगर इन्वेस्ट करना चाहें तो ऐसी कंपनी में इन्वेस्ट करना कर सकते हैं। तो इसके बारे में पूरी पहले आप फंडामेंटल एनालाइज खुद भी यहाँ से कीजिए, मेरे कहने के ऊपर बिल्कुल भी यहाँ पे कोई भी ट्रेड मत लीजिए। सो वीडियो अच्छा लगा तो LIKE,SHARE और SUBSCRIBE जरूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, नमस्कार।